कोरोना वायस की इस महमारी की चलते हुए अनुभूती योग संस्था की विदेश्न सहयोगी संस्था इंडाली फाउंडेशन स्पेन ने लोगडाउन को देखते हुए 1000 से भी अधिक जरुरतमन लोगों के साथ स्कूली छात्रों को भी खाने पीने की वस्तों के अलावा 60 तन फूड ग्रॉसरी भी बाटी इस मौके पर भारतिये सांसोते केंडु स्पेन के अध्यक्स्वी रॉबर्ट मसी नाहर ने कहा कि आज भले ही हम विरेशी में रहते हैं फिर भी दिल है हिंदुस्तानी तता वहीं आज समाच के प्रती हमारे दिलों में बहुत सानुबूती है इस दौरान रॉबर्ट मसी नाहर ने कहा कि संकट की इस घड़ी में हमने यह संकल्प लिया है कि किसी भी व्यक्ति को भूका नहीं रहने देंगे यह पुन्ने का कारे महराजा रेस्ट्रेंट के सयोग से किया गया तता वहीं आलोक कुमार भार्दुआज ने कुरोना वायर कि इस लॉक्डाउन को देखते हुए देश के सभी नागरिकों से अग्रह किया कि वो लॉक्डाउन का पालन सस्ती से करें और सुरक्षित रहें करते हैं We are running a food solidarity program at Barcelona it's an initiative of Indian Culture Center and in Dalai Foundation with the help of Maharaja Restaurant of Barcelona also some other NGOs are working with us to help the people in this crisis of COVID 19 करते हम कंगा,那個 करते हैं स्क्माइब धिंजना मेला तक एलादी बाति करा डेम हमेति हमें एलाध से फिल्वे कि भूदक टुकी आफे तोमाइ आफे क्वेश है कि Schnee चल्प अधे कि उपकों के बादिया तो आफे क्पा है कुछ लोगों ने मिलकर ये विचार किया कि हमारे बहुत से इसे भाहिवैन होंगे जो इस समय बहुत तकलीफ में होंगे और भूख से बड़ी तकलीफ मैं समझता हूँ इनसान के लिए कुछ नहीं हो सकती ऐसे में हमारे प्रिये रोबर्ट मसी जी जो भारती मूल के पहले सेनिटर है यानि के वो स्पेंड की राज्यसभा के सदस्य है उनकी एक फांडेशन है जिसका नाम है इंदाली फांडेशन तो इंदाली फांडेशन के सोजन्य से रोबर्ट मसीजी ने ये कारिकरम शुरू किया और उसके साथ इंडिन कल्चर सेंटर वाले भी जुड़े तो ये दो लोग जब मिले लेकिन इनका जो विशेशग्य नहीं थे वो खाद्यबधार्थ के मामले के अंदर तो उन्होंने महिंदर सिंग विर्ख जो की महराजा रेश्टरॉं के मालिक हैं उनके साथ संपर किया और इन तीनों ने मिलके एक तरह से ये खाद्यबधार्थ का जो वित्रण है उन लोगों के लिए जो किसी कारणवश इस समय बहुत बुरी स्थिति का सामना कर सकते हैं या कर रहे हैं उनको मालूम नहीं था कि वास्तविक्ता क्या है उनके दिमाग में विचार आया जिसके उपर उन्होंने कारेकरना आरंब किया और वो कहते हैं जैसे रभी मिनाठ ठाकुर ने कहा था कि यदि तुमारे साथ कोई नहीं आये तो आप अकेले चलो तो ये तीनों संस्थाएं मिलकर इन्होंने अपना करेकरम जब आरंब किया तो दीरे दीरे लोग इनके साथ जूड़ते गए